जय हिंद मेरे प्यारे शेर बहादुरों, आर के Competitive Classes में फिर से धमाकेदार और विस्फोटक स्वागत है। बेसिक Maths कैलकुलेशन टाइप तेरह को धुआँ धुआँ करते हुए आगे बढ़ेंगे। वॉल्यूम वन, जो जो बच्चे अभी तक असाइनमेंट नहीं खरीदे हैं, पटना में है तो आप आके खरीद सकते हैं। आपको वीडियो के माध्यम से बताया भी गया है एड्रेस, और नहीं तो आप कांटेक्ट करके आप पता कर सकते हैं, व्हाट्सएप करके। व्हाट्सएप नंबर भी आपको बहुत बार दिया जा चुका है। ये दोनों बुक ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो एक वीडियो के माध्यम से बताया गया है, यमी कार्ड के माध्यम से आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। दो से तीन से चार दिन के अंदर आपके पास ये सारे बुक्स पहुंच जाएंगे और जल्दी अगला वॉल्यूम भी आने वाला है। तो सारे बच्चे, सर ये वीडियो अपलोड नहीं करते हैं क्या? बिल्कुल अपलोड रहता है, आप रिकॉर्डेड में जाके देखिए तभी तो अपलोड होगा। अब ये सब टेक्निकल चीज़ हम ही जाके बताएंगे। गुरु जी के चरणों में सत सत नमन। साजन कुमार है, अरमान है, अमन है, एमडी गुफराज है, विद्या कुमारी है, पंकज है, संदीप है, अभिनव है। तो सारे बच्चे बहुत सारे जुड़ते जा रहे हैं। तो आ जाओ मेरे बहादुरों, टाइप तेरह आप सभी को होमवर्क दिया गया था, आप सभी को होमवर्क दिया गया था मेरे लाडलों मेरे बहादुरों कि आप सभी क्या करना है, चूंकि पीडीएफ भी तो डाला हुआ है, तो पीडीएफ भी डाला हुआ है। क्या सर ऐप पर का SSC CGL test paper solve कराइएगा? हाँ, एसएससी सीजीएल टेस्ट का पेपर मैं तैयार करवा रहा हूँ। आ, उसको साइलेंटली हो सकता है यूट्यूब पे लाइव कर दिया जाए, आप टेस्ट भी दे सकते हैं, या हमारे टेस्ट ऐप आ गया है उस पर टेस्ट भी दे सकते हैं और आपको सॉल्यूशन भी करवाया जाएगा। जल्द जल्द ही पच्चीस सेट जारी किया जा रहा है, आज से कल तक में एक दो दिन के अंदर सीजीएल का पच्चीस तीस सेट जारी किया जाएगा, फिर उसका सॉल्यूशन भी मैं दूंगा। इसके अलावा एसएससी सीजीएल सीएचएसएल के लिए अड़सठ सौ का बैच मैंने लॉन्च किया है, तीन पीएम लाइव चलेगा, तो यहाँ पे मैं इसको क्लियर करूँगा, ठीक है। वॉल्यूम टू का पीडीएफ अभी नहीं डलाएगा, क्योंकि वॉल्यूम टू स्टार्ट होगा तभी पीडीएफ डलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बुक के लिए आप वीडियो देखिए ना, यूट्यूब पे एक्टिव रहिए, वहाँ पे डाला है मैंने, यमी कार्ड से आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। कैसे मंगा सकते हैं आप ध्यान से उसको देखिए वीडियो को। यहाँ पे केवल हम पढ़ाने आए हैं, ध्यान से पढ़िए। कह रहा है आज रास्ता बना लिया है कल मंजिल भी मिल जाएगी, आज रास्ता बना लिया है कल मंजिल भी मिल जाएगी, आज रास्ता बना लिया है कल मंजिल भी मिल जाएगी। हौसलों से भरी यह कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी, हौसलों से भरी यह कोशिश एक दिन जरूर रंग लाएगी। तो आ जाओ मेरे लाडलों मेरे बहादुरों, शुरू करते हैं। हाँ, शेषफल प्रमेय मैंने आपको स्पेशल पढ़ाया था, कौन कौन पढ़ के आया है ईमानदारी पूर्वक बताएगा। मैंने आपको स्पेशल टाइप पढ़ाया था जब हम लोग सत्रह रिकॉर्डेड क्लास देख रहे थे, सत्रह रिकॉर्डेड क्लास जो अभी भी उपलब्ध है, जो नए नए बच्चे जुड़ रहे हैं जरूर उसको देखें। तो उसमें मैंने आपको स्पेशल पढ़ाया था Remainder theorem. क्या पढ़ाया था मेरे बहादुरों? Remainder theorem. याद है कुछ? टाइप बाय टाइप, यानी शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय। फिर उसका रिवीजन भी मैंने करवाया था, जो बाद में सत्रह क्लास मैंने रिवीजन करवाया टेस्ट योर सेल्फ के रूप में, दो बार पढ़ा चुका हूँ इसको पहले भी।
आप सभी को दो बार पढ़ा चुका हूँ, यानी यहाँ पर केवल कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा सारा रिवीजन हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे पढ़ाने नहीं जा रहा हूँ, बस हर टाइप को कॉन्सेप्चुअल बताऊंगा। तो दो बार पढ़ा चुका हूँ, एक बार तो सत्रह रिकॉर्डेड क्लास में डाला हुआ है, साथ ही साथ दोबारा मैंने इसका रिवीजन, ठीक है। तो चलिए, बुक स्टोर पे ये असाइनमेंट बुक स्टोर पे मिलना मुश्किल है, असाइनमेंट नहीं मिल पाएगा। अर्थमेटिक का टाइमिंग क्या है, ये वाला बेसिक खत्म होगा, इसी में अर्थमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। नहीं पढ़े मेरे बहादुर तो जरूर पढ़िए। संदीप बोल रहे हैं हम पढ़े हैं, आपके पास उपलब्ध है, जरूर पढ़िए, जरूर पढ़िए। तो जो जो पढ़े हैं, दो बार पढ़ा चुका हूँ इसको क्लियर करके, चलिए यहाँ पर क्लियर करते हैं। नहीं पढ़े हैं तो भी क्लियर होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं क्लियर होगा। हमारे पास एक क्वेश्चन है कि तिहत्तर है, कितना तिहत्तर है, गुना उन्यासी है और गुना इक्यासी है, इस सभी को एक साथ भाग देना है कितना से, ग्यारह से। ग्यारह से भाग दे के बोल रहा है कि बताओ शेषफल क्या होगा, बताओ मेरे बहादुरों की शेषफल क्या होगा, बताओ कि शेषफल क्या होगा। तो मैंने आपको इसका तरीका बताया था, ये टाइप एक था, टाइप एक फिर से रिवीजन हो रहा है, फिर से रिवीजन हो रहा है, जरा ध्यान दीजिएगा, बेहतरीन ढंग से इसको क्लियर करते हैं। ग्यारह से पहले इसको तीनों को गुना करके ग्यारह से भाग देने के चक्कर में आप फंस जाइएगा। कभी भी गुना गुना रहे, प्लस माइनस कुछ भी रहे, पहले भाग दे लीजिए, उसके बाद जो शेषफल बच रहा है गुना है तो गुना करिए, जोड़िए तो जोड़िए। पुनः देखिए कि ग्यारह से बड़ा आ गया तो फिर ग्यारह से भाग दीजिए, मतलब जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, जब तक ये ग्यारह से छोटा ना हो जाए ग्यारह से भाग देते रहना। या कोई भी संख्या है, भाजक है, जिससे भाग दे रहे हैं उससे छोटा ही शेषफल होगा, उससे छोटा ही शेषफल होगा। सर इसका क्वेश्चन भी नोट्स करना है क्या? क्वेश्चन क्यों नोट्स करिए जब आपके पास असाइनमेंट रहेगा, असाइनमेंट मंगा लीजिए ना महाराज, तो सिर्फ क्वेश्चन नंबर देना है बस, क्वेश्चन नोट नहीं करना है, कॉपी पर क्वेश्चन नंबर दे दीजिए, असाइनमेंट तो आई। तो अब क्या करेंगे, पहले ग्यारह से भाग देंगे, तो ग्यारह छक छियासठ कट गया, सात बच गया, सात न बचा था, हम उल्टा पुल्टा लिख दिए, सात बचा था। फिर ग्यारह सत्ते सतहत्तर तो दो बच गया, फिर यहाँ पे चार बच गया, यहाँ पे हम नौ लिख दिए थे, तो ये गुना के रूप में ही तो है, तो गुना के रूप में है तो यहाँ पर हो जाएगा सात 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 दूनी चौदह, चौदह चौक छप्पन, छप्पन में फिर हम लोग ग्यारह से भाग देंगे तो ग्यारह पचे पचपन, शेषफल एक बचेगा, मतलब जो शेषफल बचेगा केवल उसी को लेके चलेंगे। तो उसी बहाने, गलती होने के बहाने दोबारा सीख गए ना, गलती होने के बहाने दोबारा सीख गए ना, मज़ा है, आनंद है, आप देख लो। बोले थे सात लेकिन लिखा गया था नौ। ये होता है ओवर कॉन्फिडेंस, हड़बड़ में गड़बड़। देख लो आप सभी बच्चे तेज तरार हैं, ध्यान दे रहे हैं, बस लाइव रेगुलर जुड़े रहिए, रेगुलर फायदा उठाते रहिए। नोटिफिकेशन आज नहीं आया, ये तो गड़बड़ हो गया। राकेश जी क्लास डेली करो भाई, तब नोटिफिकेशन जाएगा। <laughs> चलो दूसरा नंबर। ये देखो, एक क्वेश्चन में नहीं सीखोगे, सोचो कि इतना में भी कोई मैथ नहीं सीखिएगा तो कोई आपको सिखा सकता है। एक बार पूरा थियोरेटिकल पढ़ाई विथ एग्जांपल दोबारा रिवीजन करवाया और तीसरा ज़बरदस्त रिवीजन हो रहा है। तो फिर हम सभी का हो गया चौदह इक्कीस गुना चौदह तेईस गुना चौदह पच्चीस और इन सभी को भाग कितना से देना है? बारह से। तो बोल रहा है शेषफल क्या होगा? तो बारह बार, बारह से बारी बारी सब में देंगे। देखिए एकदम आराम से, उसी बहाने कैलकुलेशन ठीक हो जाएगा, तेज हो जाएगा। बारह कहीं बारह कट गया चौदह में, दो बच गया और दो पहले से दो पर दो बाईस तो बारह कहीं बारह दस बच गया, दस पर एक एक सौ एक, बारह नौ एक सौ आठ होता है तो वो तो ज़्यादा हो जाएगा, एक सौ एक है तो बारह आठ छियानवे तो पाँच बच गया। गलती होगा तो बोलिएगा। बारह कहीं बारह चौदह में बच गया दो तो बाईस है, बारह कहीं बारह बच गया दस, फिर बारह आठ छियानवे तो चार तीन सात बच गया। यहाँ देखिए बारह कहीं बारह चौदह में बारह खत्म बच गया दो बाईस बाईस एक ही बार लगेगा, बारह कहीं बारह, बाईस में बारह खत्म दस, दस पर पाँच एक सौ पाँच, फिर बारह आठ छियानवे तो चार पाँच नौ, फिर गुना है तो गुना करिए, सात पाँच पैंतीस नमा, आप चाहे तो पूरा गुना कर सकते हैं या दो को गुना करके ही यदि वो बारह से बड़ा हो गया तो वहीं पे भाग दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, सात पाँच पैंतीस, पैंतीस बारह से बड़ा है तो फिर बारह से पैंतीस में आप भाग दे सकते हैं। बारह दूनी चौबीस बच गया ग्यारह, फिर ग्यारह नमा निन्यानवे, निन्यानवे में बारह से भाग दीजिए, बारह आठ छियानवे, छियानवे कट गया बच गया तीन, यही शेषफल हो। आंसर उतना ही आना है, चाहे तो ये आप तीनों को बड़ा को गुना करके करिए या शेषफल सात पचे पैंतीस गुना नौ गुना करके करिए, या पहले नौ से तिरसठ, नौ से तिरसठ को बारह से भाग दे दीजिए तो कितना बचेगा? तीन, बारह पे साठ होगा, फिर तीन पचे पंद्रह, पंद्रह में बारह से भाग दीजिए तो भी तीन आएगा। आप कैसे भी चलिएगा तो तीन ही आएगा, आप कैसे भी चलिएगा तो तीन ही आएगा। मतलब जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, बस यही वाली बात। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, बस यही वाली बात। आ जाओ मेरे बहादुर मेरे शेर। कह रहा है कि what will the remainder of, मतलब इसका शेषफल क्या होगा, कितना का, पंद्रह सौ तेईस प्लस तेईस तेईस, पंद्रह सौ तेईस प्लस तेईस तेईस बटा उन्नीस, पंद्रह सौ तेईस प्लस तेईस तेईस बटा उन्नीस। तो पहले उन्नीस से दोनों में भाग देते हैं, या तो चाहें तो जोड़ भी दे सकते हैं, आप चाहें तो जोड़ दीजिए, जोड़ के भाग दीजिए, या बारी बारी से भी जोड़ सकते हैं। पहले शेषफल पहले उन्नीस से इसमें भागा देंगे, तो इसमें भाग देंगे उन्नीस साठी एक सौ बावन, बच गया तीन, अब लगेगा ही नहीं तो जीरो बार लगेगा तीन। फिर उन्नीस से इसमें भाग देंगे, तेईस से उन्नीस से कहें उन्नीस, तेईस में उन्नीस खत्म, चार बच गया। चार पर दो बयालीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, बयालीस में अड़तीस खत्म, फिर चार बच गया। चार पर तीन तैतालीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, फिर पाँच बच गया। तो उन्नीस से इसमें भाग दिए तीन, इसमें पाँच, अब बीच में प्लस है, प्लस ना है तो पाँच तीन आठ। अब आठ तो उन्नीस से कटेगा नहीं तो इसलिए शेषफल आठ हो जाएगा। क्योंकि छोटा हो गया तो फिर वही शेषफल हो गया। तो यहाँ पे शेषफल आठ हो जाएगा, यहाँ पे शेषफल आठ हो जाएगा, यहाँ पे शेषफल आठ हो जाएगा, यहाँ पे शेषफल आठ नहीं, बीच में प्लस है, गुना नहीं, आप पंद्रह गलत मार रहे हो, बीच में प्लस है तो चिन्ह को भी आपको देखना पड़ेगा, प्लस माइनस है क्या है ये भी आपको देखना पड़ेगा, नहीं तो फिर गड़बड़ करिएगा, हड़बड़ में गड़बड़। तो आप देख रहे हैं थोड़ा सुपर फास्ट चल देते हैं। फिर वही बात है, आप एक में नहीं सीखिएगा, जबरदस्ती सिखाएँगे ऐसा ऐसा दस क्वेश्चन डाल के। देखिए सोलह इकसठ, पंद्रह इक्यावन, चौदह इकतालीस, तेरह इकतीस, बारह इक्कीस बटा बीस। यहाँ पे देखिए बीस से जब इसको हम लोग काटेंगे, बीस अटे एक सौ साठ, बच गया छः, बीस तिया साठ, बच गया एक। इसको काटेंगे बीस सते एक सौ चालीस, एक सौ पचपन, एक सौ चालीस, पंद्रह बच गया, एक सौ इक्यावन, फिर बीस सत एक सौ चालीस, ग्यारह बचेगा, फिर बीस सत एक सौ चालीस, फिर चालीस चार बच गया, बीस दून चालीस एक बचेगा, फिर बीस के एक सौ बीस, फिर यहाँ ग्यारह बचेगा, फिर यहाँ एक बचेगा। अब देख लीजिए बढ़िया से बीस से भाग दीजिए। आप चूंकि प्लस है तो जोड़िए फिर एक एक ग्यारह बारह, बारह एक तेरह, तेरह और ग्यारह चौबीस, चौबीस एक पच्चीस, ऊपर पच्चीस हो रहा है पच्चीस, तो फिर बीस से भाग दीजिएगा, फिर बीस से इसमें भाग दीजिएगा तो शेष कितना बचेगा पाँच। यही हमारा शेषफल हो गया, यही हमारा शेषफल हो गया, यही हमारा शेषफल हो गया। आप लोग को मैंने बना के आने के लिए बोला था, चूंकि बहुत सारे बच्चे शेषफल पहले से ही पढ़ रहे थे। टेस्ट में सौ रुपया लगता है। अब कौन सा टेस्ट है अभी अपडेट नहीं हुआ संदीप जी, टेस्ट में बहुत सारा कोर्स अपडेट करा दिया जाएगा। RK Sir टेस्ट ऐप वाला पर ना, तो उसमें वैलिडिटी और सेट नंबर के अनुसार फी लगेगा, दस रुपया का टेस्ट रहेगा। तो उसमें अभी अपडेट नहीं हुआ, आज शाम रात तक सारे का रेट भी अपडेट हो जाएगा। बिल्कुल मिल में बहुत सारा तो फ्री में टेस्ट रहेगा, बहुत सारा फ्री में रहेगा। पर्सनल आप किसी चीज़ का मारना चाहिए तो उसका फी लगेगा, तो बहुत सारा टेस्ट जीके का हो, चाहे करंट अफेयर का हो, फलना का हो, ढिमका हो, बहुत सारा फ्री में, और डेली फ्री में लाइव टेस्ट भी उस पर चलाएंगे। आप रिजल्ट भी अपने बच्चे के साथ, अपने दोस्तों के साथ देख सकते हैं। तो उस पर डेली लाइव टेस्ट भी चलेगा। टाइम एक फिक्स कर दूंगा बाद में।
यहाँ पे आप देख लीजिए पाँच नंबर। सिंपल सी बात है, नौ पर पावर आठ है, प्लस वन है, भागा आठ है। तो क्या ये स्पेशल टाइप पढ़ाए थे आपको याद है? हाँ पढ़ाए थे। क्या पढ़ाए थे स्पेशल टाइप? याद करिए। याद करिए स्पेशल टाइप क्या बताए थे? कि ए पर पावर एन भागा ए माइनस वन हो। अर्थात जब किसी संख्या में, समझिए फिर से पढ़ा ही रहा हूँ आपको, तीन तीन बार, जब किसी संख्या में एक कम से भाग दिया जाए, एक कम से भाग दिया जाए तो पावर कुछ भी हो, पावर कुछ भी हो, शेषफल हमेशा एक होगा। याद आया कुछ? जो भूल गए होंगे उनको भी याद आ जाएगा, शेषफल हमेशा एक होगा। ये स्पेशल बताए थे। ए पर पावर एन भागा ए माइनस वन मतलब किसी संख्या में उससे एक कम से भाग देते हैं तो शेषफल हमेशा एक होगा। जैसे दस पर पावर एक सौ चौवालीस, इसको भागा देते हैं हम लोग नौ से, क्योंकि दस में नौ से भाग देंगे तो एक बचेगा, और एक पर कितनों पावर रहे, कितनों एक गुना एक गुना एक करिए तो यहाँ पर शेषफल एक ही होगा। मान लिया दो सौ पच्चीस है, इस पर पावर छः सौ उनहत्तर है, इसको भागा दे रहे हैं दो सौ चौबीस से, तो शेषफल क्या होगा बताइए जल्दी से, शेषफल क्या होगा? तो यहाँ पर भी शेषफल हम सभी का एक होगा। क्या होगा मेरे बहादुरों? शेषफल एक होगा, एक कम से भाग दे रहे हैं। तो यहाँ देखिए आठ से एक में तो लगेगा नहीं क्योंकि एक छेटा है, तो नौ में देंगे, तो नौ में देंगे तो एक पर, चूंकि एक कम है, पावर कुछ भी एक ही होगा। अब एक का एक जोड़ के दो हो गया, अब दो में आठ से भाग लगेगा नहीं, तो यही शेषफल हो गया, यही शेषफल हो गया। तो शेषफल यहाँ पे दो हो गया। मेरे सारे चालाक बच्चे आंसर ला चुके हैं, यही चालाकी होती है। बिल्कुल शांति जगह पे आराम से बैठिए और पढ़िए, आनंद उठाइए क्लास का, लाइव जुड़ने का पूरा प्रयास करिए। छठा नंबर क्वेश्चन मेरे बहादुरों क्या है? करा अट्ठाईस बासठ है, इसका स्क्वायर है, इसको भाग कितना से देना है? तेईस से। तो बोलिए सर स्क्वायर तो बाद में करेंगे, पहले तेईस से भाग दे लेते हैं। स्क्वायर रहे चाहे गुना रहे, पहले तेईस से भाग देंगे। तेईस से कहीं तेईस, अट्ठाईस में तेईस खत्म, बच गया पाँच, पाँच पर अगला छः देंगे छप्पन, तो तेईस दूनी छियालीस बच गया दस, दस पर दो देंगे एक सौ दो, तेईस चौका बानवे, फिर बच गया दस, एक सौ दो में बानवे खत्म दस। अब दस का स्क्वायर है तो फिर दस का स्क्वायर सौ, सौ में फिर तेईस से भाग देंगे बानवे, तो बच गया आठ, यानी यही हम सभी का शेषफल हो।
यही चालाकी हो गया। क्या कहते हैं? मज़ा आ रहा है? आनंद आ रहा है आप सभी को? लो, एगो बच्चा प्रॉफिट लॉस में है। प्रॉफिट लॉस पढ़ना आपको अर्जेंट है विकास यादव जी। तो हमारे यूट्यूब चैनल पे जाइए, लिखे profit loss by R K sir, दुनिया भर का वीडियो मिलेगा। मेरा पुराना वाला असाइनमेंट का पूरा टाइप बाय टाइप लगभग बारह तेरह टाइप में पढ़ा है, वो प्लेलिस्ट मिल जाएगा। सुपर फिफ्टी, सुपर थर्टी मिल जाएगा। गर्दा उड़ा के एक के दिन में खत्म कर दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, किसी को दिक्कत परेशानी नहीं है, अगला बढ़ जाइए। फास्ट तो चलेंगे ही, आप कैलकुलेशन खत्म होने दीजिए ना, फिर एकदम सुपर डुपर फास्ट चलेंगे मेरे बहादुरों। फिर वही बात आ गया, ये तो वही वाला है, नहीं वहाँ पे क्या था, अट्ठाईस बासठ था, यहाँ पे क्या है, अट्ठाईस तिहत्तर है। वाह, फिर से अट्ठाईस तिहत्तर है। इसको भाग देना है, पावर कुछ भी हो, स्क्वायर हो, भाग देना है मेरे बहादुरों तेईस से। तो पहले तो आप तेईस से भाग दे लो, तेईस तेईस से कहीं तेईस, अट्ठाईस में तेईस खत्म, पाँच, पाँच पर सात, तो ये संतावन हो गया। तेईस दूनी छियालीस, तो संतावन में छियालीस खत्म ग्यारह, ग्यारह पर तीन तो एक सौ तीन हो गया, एक सौ तेरह हो जाएगा, ग्यारह पर तीन एक सौ तेरह, तो तेईस पचे एक सौ पंद्रह होता है, लेकिन यह है एक सौ तेरह, तो तेईस चौके बानवे ही लगाएंगे, तो एक सौ तेरह में बानवे खत्म होगा तो मेरे ख्याल से इक्कीस बचेगा। अभी इक्कीस का स्क्वायर जब हम करेंगे, पहले स्क्वायर करेंगे अब तभी ना भाग देंगे, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है, चार सौ इकतालीस में फिर तेईस से भाग देंगे तो देखिए कैसे हो, सॉरी चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस में फिर तेईस से भाग देंगे तो देखिए कैसे कटेगा। ये तेईस इकाई तेईस, तो चूंकि तेईस दूनी तो छियालीस होता है, तो तेईस इकाई तेईस, इकतालीस में चौवालीस में तेईस खत्म, बचेगा इक्कीस, इक्कीस पर एक देंगे तो दो सौ ग्यारह, उसके बाद तेईस से भागा दीजिए, तेईस नमा दो शून्य सात, दो सौ ग्यारह है, तेईस नमा दो शून्य सात, तो बच गया चार, कितना बच गया चार, यही शेषफल होगा। पता है इसमें कितना फायदा हो रहा है आपको? एक तो आप शेषफल सीख रहे हैं, एक तो आप शेषफल सीख रहे हैं, दूसरा आप सीख रहे हैं मेरे लाडलों मेरे बहादुरों कैलकुलेशन। इसीलिए मैं बेसिक पे इतना समय क्यों दे रहा हूं, इतना देर में तो चार पांच चैप्टर मैं खींच देता, क्योंकि बेसिक के कारण ही आप मैथ का कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। लेकिन जिस तरीके से आप सभी टॉपिक को पढ़ रहे हैं उसमें सभी में गुना भाग करना है तो आपका कैलकुलेशन बहुत मजबूत हो। सर बुक कब मिलेगा? बुक तो आ ही गया है ना, पटना के, पटना में है तो आप ले जाइए, व्हाट्सएप नंबर दिया भी गया आपको, एक वीडियो भी डाला गया ऑनलाइन कैसे मंगाएंगे। यमी कार्ट पे ऑर्डर करिए, क्रोम पे जाइए, by A M I K A R T, उसका हम स्पेशल वीडियो भी बनाए। यमी कार्ट पे करिए, उसके बाद वहाँ से आप ऑर्डर करिए, दो से तीन दिन में आपको ऑनलाइन कहीं भी है, यदि अदर स्टेट में है तो चार से पाँच दिन के अंदर आपको पहुँच जाएगा। तो ऑनलाइन आप मंगा सकते हैं। अभी फ़िलहाल दो को मंगा लीजिए, फिर बाद में मंगा लीजिएगा। तो आप देखिएगा वीडियो तब ना, हर चीज़ पे डाले हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे बहादुर। आ जाइए क्वेश्चन नंबर आठ, बड़ा ही शानदार सा है, बड़ा ही शानदार सा है, ध्यान दीजिए। पाँच पर पावर, देखिए कितना बड़ा पावर है, सत्रह अंठानवे चौबीस, मतलब समझते हैं कितना बड़ा पावर है, एक लाख उनासी हजार आठ सौ चौबीस, और इसको भाग देना है चार से। अब सोचिए नियम से बनाइएगा एकदम कि पाँच गुने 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 एक लाख उनासी हजार आठ सौ चौबीस पर पूरा गांव टोला मोहल्ला बाले बच्चे मिल के भाग गुना करते रहिए। दो चार दिन गुने करने में लग जाए, कंप्यूटरों फेल हो जाएगा। उसके बाद उसको चार से भाग दीजिए। सबसे आसान तरीका क्या बताए थे कि यदि कोई संख्या एक कम है, उससे भाग दे रहे हैं तो पावर कुछ भी हो, शेषफल हमेशा एक होगा, शेषफल हमेशा एक होगा। एक कम से भाग दे रहे हैं तो शेषफल हमेशा एक होगा, एक कम से भाग दे रहे हैं तो शेषफल हमेशा एक होगा। अरे भाई रिकॉर्डेड क्लास भी रहता है, अब वो आपके घर आके बताएंगे, वो आपको ना ढूंढना है, एप्लीकेशन पे ही लाइव होकर रिकॉर्डेड में ही तो सेव होता है। क्या बात कर रहे हैं आप, सब कुछ है मोबाइल में, बेकार का चीज। हम बुक मंगा लिए कल ही झारखंड से, झारखंड से मंगा लिए, झारखंड में मिल गया बुक, चलिए बहुत बढ़िया। मतलब आप झारखंड से हैं, ऑनलाइन किए हैं या फिर आप बुक कहीं से इंतजाम कर लिए? बिल्कुल चलेगा, एक बार रिफ्रेश मार लीजिएगा, रिकॉर्डेड क्लास भी चलेगा। और जैसे ही टच करते हैं तो दो चार पाँच सेकंड उस पर समय दीजिए, एक बार मोबाइल को रिफ्रेश कर लीजिएगा, मतलब लॉग आउट लॉग इन कर लीजिएगा, चलेगा। चलिए आ जाइए मेरे बहादुर, बढ़े चलिए तूफानी अंदाज में। फिर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर भी एक होगा, क्योंकि तिरसठ पर पावर कुछ भी है, बासठ, एक कम से भाग दे रहे हैं तो शेषफल एक होगा, एक कम से भाग दे रहे हैं तो शेषफल एक होगा, एक कम से भाग दे रहे हैं तो शेषफल एक होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं तूफानी अंदाज में। अब यहाँ पे आ जाइए, तिरसठ पर पावर नौ सौ बयालीस है, प्लस पाँच है, इसको भागा देना है बासठ से, तो शेषफल क्या होगा? तो बोलिए सर पहली बात तो प्लस में है तो बारी बारी इस दोनों में भागा लगेगा, ये पाँच में तो भाग लगेगा नहीं, क्योंकि यदि भाजक से छोटा कोई राशि है तो उसमें भाग नहीं लगता है, नो डाउट। अभी बासठ से इसमें भाग लगाएंगे तो एक कम है बासठ, ये तिरसठ है, एक कम से भाग दें तो पावर कुछ भी हो शेषफल इसका एक होगा। तो अभी एक बच गया, ये पाँच बच गया, पाँच एक छः बच गया, छः बासठ से छोटा है तो यही शेषफल हो गया, क्योंकि बासठ से बड़ा रहता तो और भाग लगता, लेकिन छोटा ही है तो शेषफल यही हो गया, शेषफल छः ही हो गया।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कवर होगा, पूरे मेहनत से बनाइए अड़सठ सौ। ज़रूर कवर होगा मेरे बहादुरों, पीटी मैन सारे। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आ जाइए। ग्यारह, शानदार सा क्वेश्चन। ग्यारह मैं आपको बताता हूँ कौन पहले बनाता है। तिरसठ पे पावर नौ सौ तैतालीस है, माइनस वन है, इसको भागा देना है बासठ से। जल्दी बताइए शेषफल क्या होगा। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ मेरे शेर बहादुरों, इंतज़ार कर रहा हूँ, जल्दी से बनाइए। तेरा इंतज़ार करता हूँ मैं तुझे कल भी प्यार करता, मैं तुझे अब भी प्यार करता हूँ। <laughs> सारे बच्चे ज़ीरो ला लिए हैं, सब हीरो हो जाएगा, Zero to hero बैच पढ़ के सब हीरो हो जाएगा। मेरे बहादुरों, इस बैच का प्रचार करिए, आप ही लोग मेरे प्रचारक हैं। आपके भाई बहन, रिलेशन, फैमिली, उनको एक बार बताइए कि मौका नहीं चूको, खजाना मिल रहा है RK Sir के एप्लीकेशन पे ऑफर भी चल रहा है, तो सारे बच्चों को जोड़ने का प्रयास करिए। जी एक में तो भाग लगेगा नहीं, तिरसठ में भाग लगेगा मेरे बहादुरों, बासठ से पावर कुछ हो शेषफल एक, अंततः एक माइनस एक बच गया ज़ीरो, यही हम सभी का शेषफल हो गया। यानी शेषफल ज़ीरो का मतलब वो पूर्णता विभाज्य हो गया। कमाल कर देते हो यार वो आप लोग तो, बहुत बढ़िया है। बड़े चलें, अब आ जाइए यहाँ पे मजे वाला क्वेश्चन। सबसे पहली बात, सत्ताईस है, इस पे पावर 742 है और प्लस मेरे बहादुरों 542 है, 542 है और इसको भाग देंगे हम लोग 26 से, तो 26 से बारी बारी ना देंगे, 26 से बारी बारी ना देंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए कैसे डाटा अधूरा है, एगो बच्चा बोल रहा है डाटा अधूरा है, अधूरा कैसे है, अधूरा कैसे है? तो क्या करेंगे, पहले 26 से इसमें भाग दे लेते हैं। छब्बीस दूनी बावन होता है मेरे बहादुर, छब्बीस दूनी बावन होता है, चौवन में बावन खत्म बच गया दो, फिर दो पर दो लिखेंगे बाईस, तो ज़ीरो बार लगेगा, तो यहाँ बाईस का बाईस ही बच गया। छब्बीस से सत्ताईस में भाग देंगे, शेष के पावर कुछ भी रहे शेषफल एक ही होगा, तो एक और बाईस मिला के तेईस हो गया, तेईस। अब छब्बीस से तेईस में भाग लगेगा नहीं, तो यही छब्बीस तेईस शेषफल हो गया, क्योंकि जब भाजक से छोटा हो गया तो वही शेषफल हो जाता है, भाजक से छोटा हो गया तो वही शेषफल हो जाता है।
बढ़िया है, बिल्कुल आगे बढ़ते चलिए। किसी को दिक्कत परेशानी आपत्ति विपत्ति शंका लघु शंका है तो बोलिए जल्दी। यहाँ पे देख लीजिए क्या कमाल का क्वेश्चन है, लिखने की जरूरत ही नहीं है। बोलिए सर सड़सठ, एक कम से भाग दे रहे हैं, पावर कुछ भी रहे शेषफल एक होगा। अभी एक है, ये माइनस पाँच है, तो जब एक और माइनस पाँच, ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पे एक बचा, ये तो माइनस पाँच है ही, तो हम सभी का बच गया माइनस चार। क्या शेषफल कभी माइनस में होगा? तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एकदम क्लियर करके कि शेषफल कभी माइनस नहीं होता है, कभी निगेटिव नहीं होता है, शेषफल कभी निगेटिव नहीं होता है। इस प्रकार के इस प्रकार के स्थिति में, मतलब यदि माइनस में आ जाए, शेषफल बराबर सीधा ऐसे लिखिए, शेषफल कभी माइनस में नहीं आता है। यदि निगेटिव आ जाए तो उसे भाजक में घटा देंगे, उसे भाजक में, एकदम साफ लिख रहा हूं, उसे भाजक में घटा देते हैं, उसे भाजक में घटा देते हैं। यदि निगेटिव आ जाए मेरे लाडलों मेरे बहादुरों तो उसे भाजक में घटा देते हैं। मतलब आप समझने का प्रयास करिए, मजे से समझिए कि हम सभी का माइनस चार आया तो इसलिए तुरंत शेषफल बराबर लिख देंगे। भाजक कितना है जी, तो भाजक हम सभी का सड़सठ है, इसमें ही चार को घटा देंगे, बच कितना गया तिरसठ। यही हम सभी का शेषफल हो गया, यही हम सभी का शेषफल हो गया। वाह, बहुत सारे बच्चे चालाक निकले। सर मुझे बहुत ओवर थिंकिंग होता है, इसका उपाय बताएं। हो, आप मेरे कैटेगरी के आदमी हैं, है ना? कुछ लोग ऐसे होते हैं दुनिया में। ओवर थिंकिंग से बचने का सबसे आसान तरीका, अपने आप को बिजी रखो, इतना व्यस्त रखो कि फालतू का सोचने का समय ही ना मिले, ठीक है ना? अपने आप को इतना बिजी रखिए, अपने शेड्यूल को इतना व्यस्त बना दीजिए कि आपको बेकार का चीज़ सोचने का समय ही ना मिले तो आप सोच भी नहीं करिएगा। नहीं तो आप अक्सर देखते होंगे जितना देर आप व्यस्त रहते हैं बेकार का चीज़ नहीं सोचते होंगे, ठीक है ना? तो चलिए आ जाइए, सबको समझ में आ रहा है मेरे बहादुरों? किसी को दिक्कत परेशानी है नहीं?
यहाँ पे अड़तीस है। बोलिए सर है क्या, यहीं पे भाग दे दीजिए। अड़तीस पर पावर उन्नीस सैंतीस है, माइनस ग्यारह पैंतीस है, ये पूरे को भाग देना है सैंतीस से। बोलिए कि सर पहला चीज तो ये देख लीजिए, एक कम ये अड़तीस है सैंतीस, एक कम से भाग देना शेषफल एक बच गया, लेकिन यही सैंतीस से यहाँ भी तो भाग दीजिएगा तो सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह होता है, एक सौ तेरह है, सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह। देख रहे हैं कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगा आपका। सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह, एक सौ तेरह में एक सौ ग्यारह, दो बच गया, दो पर पाँच पच्चीस, पच्चीस में आप भाग लगेगा नहीं तो पच्चीस, तो ये पच्चीस और एक छब्बीस, यही शेषफल हो गया। ओ छब्बीस नहीं, तो ये बच गया यहाँ पे माइनस है ना बीच में, यानी एक माइनस पच्चीस बराबर माइनस चौबीस, माइनस चौबीस आ गया। तो हमने क्या बताया था अभी पिछला बताया कि शेषफल कभी निगेटिव नहीं होगा, यदि निगेटिव आ जाए तो शेषफल के लिए क्या करना है, भाजक में घटा दी, इसलिए शेषफल बराबर सैंतीस माइनस चौबीस, सैंतीस माइनस चौबीस। अब सैंतीस में से चौबीस घटेगा तो तेरह बचेगा, सैंतीस में से चौबीस घटेगा तो तेरह बचेगा, सैंतीस में से चौबीस घटेगा तो तेरह बचेगा। फिर चौबीस कैसे होगा, वो तो हम सोचे कि प्लस है इसलिए ना छब्बीस कर दिए थे, लेकिन माइनस है तो एक में से पच्चीस गया माइनस चौबीस, लेकिन अभी हम लोगों ने पढ़ा कि निगेटिव में तो शेषफल होगा ही नहीं। देख रहे हैं कितना बढ़िया से हम लोग सीखते जा रहे हैं, एक एक पॉइंट्स को, एक एक पार्ट्स को पूरी तरीका से सीख रहे हैं हम लोग, एक एक पॉइंट्स को, एक एक पार्ट्स को पूरी तरीका से सीख रहे हैं। आ जाइए मेरे बहादुर, यहाँ पे हम सभी का है अड़तालीस पर पावर नौ सौ पैंतालीस भागा उनचास। अब सवाल है कि एक अधिक से भाग दे रहे हैं, एक अधिक ना है, अभी तक एक कम से भाग दे रहे हैं। जैसे यहाँ उनचास, यहाँ अड़तालीस रहता था, यहाँ अड़तीस, यहाँ सैंतीस रहता था, लेकिन एक कम से भाग दिया जाए तो ये भी आपको हम स्पेशल टाइप पढ़ाए थे, एक अधिक से भाग देने वाला स्पेशल टाइप पढ़ाए थे। तो चलिए आइए मैं इसको फिर से रिपीट करता हूँ। ए पर पावर यदि ए पर पावर एन भागा ए प्लस वन, जो पिछला हम बताए थे वो था ए पर पावर एन, एन के मतलब कोई भी नेचुरल नंबर कितनों बड़ा पावर, ए पर पावर एन भागा ए माइनस वन था, मतलब एक कम से भाग दिया जाए तो पावर कुछ भी रहे, सम विषम कुछ नहीं देखना है, एक कम से भाग दिया जाए तो शेषफल हमेशा एक, एक कम से भाग दिया जाए तो शेषफल हमेशा एक। लेकिन मेरे लाडलों मेरे बहादुरों, जब एक अधिक से भाग दिया जाए, ए पर पावर एन भागा ए प्लस वन का मतलब है अर्थात एक अधिक से भाग दिया जाए, एक अधिक से भाग दिया जाए।
तो इसमें दो कंडीशन है। पहला, शेषफल एक होगा जब पावर यानी एन है वो सम संख्या हो। दूसरा, शेषफल ए ही होगा, मतलब जिसमें भाग दे रहे हैं वही हो जाएगा जब पावर यानी एन एक विषम संख्या हो। क्या हो मेरे बहादुरों? जब एन एक विषम संख्या हो। फिर से आइए, बड़ा मजे की चीज है। कहता है यदि ए पर पावर एन भागा ए प्लस वन, अर्थात एक अधिक से भाग दिया जाए, किसी संख्या में एक अधिक से भाग दिया जाए तो दो कंडीशन देखना है, पावर को देखना है, पावर सम है तो शेषफल एक होगा, पावर विषम है तो शेषफल यही होगा, यानी जिसमें भाग दे रहे हैं। यहाँ अड़तालीस उनचास एक अधिक से भाग दे रहे हैं, पावर क्या है तो ये पावर विषम है, पावर क्या है, पावर विषम है, तो इसलिए यहाँ शेषफल अड़तालीस हो जाएगा, इसलिए यहाँ शेषफल अड़तालीस। मैंने प्रूफ करके भी बताया था क्यों होता है। हाँ, यहीं पे एक क्वेश्चन और यदि मैं दे दूं, ये अड़तालीस पर पावर है छः सौ सत्तर या छः सौ बासठ कुछ भी, इसको उनचास से भाग दे रहे हैं, तो यहाँ देखिए एक अधिक से यहाँ भी भाग दे रहे हैं, लेकिन ये पावर क्या है, सम है, पावर क्या है, सम है, इसलिए यहाँ पे जो शेषफल होगा एक होगा। तो मेरे ख्याल से आप पूरी तरीका से क्लियर हो गया होगा। ऐसे यहाँ पे आंसर तो अड़तालीस होगा, लेकिन मैंने एग्जाम्पल भी आपको बता दिया कि पावर विषम हो तो शेषफल वही वाला हो जाएगा। क्लियर है? कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो बताइए, कोई दिक्कत परेशानी है तो बताइए, कोई दिक्कत परेशानी है तो बताइए, और नहीं है तो आगे बढ़ते जाइए। यहाँ पे आप देख लीजिए, एक कम से भाग दे रहे हैं, एक अधिक से यहाँ भी भाग दे रहे हैं आप। सैंतीस पर पावर कितना है, तीन सौ अड़तालीस, हम सभी का भागा हो जाएगा अड़तीस। बताइए शेषफल क्या होगा, जल्दी बताइए, सभी बताएँगे मेरे शेर बहादुर। यहाँ पे शेषफल क्या होगा? बोले सर यहाँ पर तो एक ही होगा, ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं यहाँ पे। <laughs> पावर भी सम रहता तो सैंतीस हो जाता, सैंतीस ऑप्शन में भी नहीं दिया था तो दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। आज ये कहता है what will will the remainder two nine पर power one seven eight one is divisible by thirty. फिर वही है उनतीस पर पावर सत्रह इक्यासी है भागा तीस, शेषफल बताइए क्या होगा। अब क्या चाहिए, कितना बढ़िया से असाइनमेंट तो सेट किए हैं, एक क्वेश्चन में नहीं सीखेगा पूरा अर्थमेटिक भी। ये जो वॉल्यूम टू है, जैसे वॉल्यूम वन में अभी हम लोग कैलकुलेशन का तेरहवा टाइप पढ़ रहे हैं, वॉल्यूम वन में ये देखिए वॉल्यूम वन में इसमें टोटल मिला के हम लोग छः चैप्टर डाले हैं।
जैसे ही हम लोग का कैलकुलेशन अब खत्म होगा तो हम लोग पढ़ेंगे फिर नंबर सिस्टम। मतलब मेन मैथ का शुरुआत अभी हुआ नहीं, अभी टेलर आप देख रहे हैं। फिर यहाँ से नंबर सिस्टम में आगे बढ़ेंगे, फिर डेसिमल फ्रैक्शन में आगे बढ़ेंगे, फिर इंडिसेस सेट्स पढ़ेंगे, सिंप्लीफिकेशन एलसीएम एचसीएफ। इसको गर्दा उड़ा लिए तो फिर मैथ कुछ है ही नहीं। यही यही जो वॉल्यूम वन है, यही मेन मैथ है, ये अनमोल है। इसको पढ़ने के बाद फिर हम लोग प्रवेश करेंगे वॉल्यूम टू में, जिसमें हम लोग मेन मेन चैप्टर डाले हैं, ratio proportion, partnership, average, age, mixture and alligation. फिर आगे वॉल्यूम अगला में बढ़ेंगे और इस प्रकार से हम लोग नास्ते नाबूद करते चले। तो यहाँ पे शेषफल क्या है जल्दी बताइए। सारे बच्चे उनतीस लाए हैं, इसलिए उनतीस होगा क्योंकि एक अधिक से भाग दे रहे हैं और पावर भी सम है। एक अधिक से देंगे तो पावर देखना जरूरी है, तो उनतीस ही हो जाएगा। किसी को कोई दिक्कत परेशानी है मेरे बहादुरों तो बताओ। बुक तो आ ही गया है जी, ऑनलाइन करिए। कहता है what will be the remainder if सैतालीस पर पावर नौ सौ तैतालीस भागा सैतालीस। लो ये हुई ना बात, सैतालीस पर पावर नौ सौ तैतालीस भागा सैतालीस। बोले सर ये तो कट गया, शेषफल जीरो बचेगा क्योंकि भाग दिया इसमें कट गया जीरो, जीरो पर कितनों पावर रहे तो जीरो भाग जाए। ओ उल्टा हो गया है क्वेश्चन, इंग्लिश गलती हम लोग देख लिए, सॉरी। सैतालीस पर पावर नौ सौ नौ सौ नौ सौ नौ सौ नौ सौ तैतालीस माइनस सैतालीस भागा अड़तालीस, ये तो कमाल वाली बात हो गई भाई। फिर भी लगता है जीरो ही होगा। क्यों? इस सैतालीस में तो भाग लगेगा नहीं, क्योंकि सैतालीस अड़तालीस से कम है, तो जो कम रहे उसमें भाग लगता ही नहीं है, लगता ही नहीं है, तो ये तो सैतालीस होगा। अड़तालीस यानी एक अधिक से भाग दे रहे हैं, पावर विषम है, एक अधिक से भाग दे रहे हैं, पावर विषम है, तो यहाँ पर शेषफल सैतालीस ही हो जाएगा। तभी सैतालीस में से सैतालीस घटेगा तो जीरो हो गया, यही शेषफल हो गया, अंततः जीरो ही आया, यही शेषफल हो गया, यही शेषफल हो गया। मजा है, आनंद है आप सभी को मेरे बहादुरों। आ जाइए आगे। What is the remainder when, फिर वही उसी प्रकार का क्वेश्चन, सैंतीस पर पावर नौ सौ तैतीस है प्लस पाँच सौ अड़तीस है और ये पूरे को भाग देना है मेरे बहादुरों अड़तीस से। अब हम सभी जान रहे हैं कि पहले तो हम अड़तीस से यहाँ भाग दे लेंगे, देंगे ना, तो अड़तीस से भाग दीजिए, अड़तीस से भाग दीजिएगा तो तिरपन है, अड़तीस से कहीं अड़तीस तो कटिए गया, तिरपन में अड़तीस से कहीं अड़तीस कट गया मेरे लाडलो मेरे बहादुरों, तो बचा कितना? मुझे लगता है तिरपन में अड़तीस घटाइएगा बारह तीन पंद्रह बच जाएगा, पंद्रह पर आठ तो एक सौ अंठावन, एक सौ अंठावन में अड़तीस से भाग दीजिए, तो अड़तीस से भाग दीजिएगा तो मुझे लगता है चार बार में एक सौ बावन हो जाएगा। फिर सही है, अड़तीस से कहाँ अड़तीस, तिरपन में अड़तीस खत्म, पंद्रह पंद्रह पर आठ, एक सौ बावन। अड़तीस से जैसे उन्नीस से छः, आठ बार में बावन होता है, अड़तीस से चार बार में एक सौ बावन हो जाएगा तो बच जाएगा यहाँ पर छः, क्योंकि एक सौ अंठावन में एक सौ बावन खत्म तो छः। फिर अड़तीस से यहाँ भाग दीजिए, सैंतीस है, एक अधिक से भाग दे रहे हैं, पावर विषम है तो यहाँ पर सैंतीस से होगा। सैंतीस और छः कितना हो गया, तैतालीस। तैतालीस अड़तीस से बड़ा है तो फिर भाग दीजिए, एक भी बड़ा रहेगा तो भी भाग देना है। अब अड़तीस से तैतालीस में भाग देंगे तो कट जाएगा अड़तीस से, बचेगा कितना, पाँच। यानी हम सभी का शेषफल कितना बच गया, पाँच। हम सभी का शेषफल कितना बच गया, पाँच। मजा है, आनंद है, सारे बच्चे फटाफट जुड़िए। क्लियर हो रहा है, किसी को दिक्कत परेशानी? ये बीसवा हम लोग पहुंच गए। ये वाला क्वेश्चन बीस और इक्कीस आपको बड़ा ही बेहतरीन ढंग से हम नेक्स्ट क्लासेस में आपको बताएंगे, नेक्स्ट क्लास में आपको बताने वाले हैं। तो आपका होमवर्क ये रह गया कि पूरा टाइप रिवीजन कर लेना है, पूरा रिवीजन कर लेना है ये वाला टाइप, ठीक है। जो बच्चे अभी तक रिकॉर्डेड क्लास नहीं पढ़े हैं, Remainder theorem का पढ़ लीजिए, ये बेहतरीन क्वेश्चन है। मतलब नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको पूरा करेंगे छत्तीस तक, छत्तीस तक पूरा होगा नेक्स्ट क्लास में। अभी मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन, लैंग्वेज वाला क्वेश्चन सब बचा हुआ है नेक्स्ट क्लास में। इसके अलावे आपका होमवर्क है कि आपके असाइनमेंट में मैं आप सभी बच्चों को बता देना चाहूँ, जो भी नए बच्चे हैं अपने भाई बहन को जरूर बताइए कि RK Sir ने मैथ को बेहतरीन असाइनमेंट में बांटा है। एक बार Zero to Hero पढ़ लीजिए। और अभी तो ऑफर भी है, फोर नाइन नाइन में शायद मिल रहा है, कोई कूपन कोड का यूज करने की जरूरत नहीं है। RK Sir official उन्हें प्ले स्टोर से इंस्टॉल करने बोलिए, रजिस्टर लॉगिन करेंगे आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग कितना टाइप तक पढ़ें, ये तेरहवा टाइप चल रहा है कैलकुलेशन का। किसी भी बुक में कैलकुलेशन कोई चैप्टर नहीं है, ये मेरे बहादुरों अपने तरीके से मैंने बनाया। देखिए ना वहाँ यमी कार्ड पे आप देखिए ना कितना होगा, बुक का प्राइस जो रहना चाहिए वही है। यहाँ पे हम लोग कहाँ टाइप बारह हो गया। अब देखिए बड़ा मजे का ये टाइप तेरह हम लोग बना रहे हैं। टाइप तेरह के बाद जो चौदह आने वाला है वो इकाई अंक पे आधारित है। Unit digit type by type बेहतरीन पढ़ाया हूं मैंने, ठीक है। तो इसमें हम लोग इसको भी क्लियर करेंगे। नहीं फ्लिपकार्ट पे नहीं है, नहीं आपसे फाउंडेशन पढ़ के सीजीएल क्रैक कर सकता हूं। देखिए फाउंडेशन जब पढ़ लीजिएगा तो फिर आप प्रीवियस का प्रैक्टिस करना आसान हो जाएगा। प्रैक्टिस करते रहिएगा निश्चित हो जाएगा, कहीं नहीं होगा। यमी कार्ट, यमी कार्ट।
सर्च कर सकते हैं, इसका एप्लीकेशन भी है, प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं या क्रोम से, क्रोम क्रोम ब्राउज़र पे जाइए, सर्च में लिखिए यमी कार्ट। उसके बाद उसका आगे का प्रोसेस एक वीडियो भी मैंने बना दिया यूट्यूब पे, RK Sir का बुक कैसे खरीदे, वहाँ पे आप जाके देखिए, बेहतरीन ढंग से आप खरीद सकते हैं। कोड की कोई ज़रूरत ही नहीं है, कोई कोड की ज़रूरत नहीं है, बिना कोड के बच्चे हमारे कोर्सेज से जुड़ सकते हैं। तो जुड़िए एक बार, पूरा बढ़िया से मैथ पढ़िए एकदम, कि मैथ रीजनिंग का कोई झंझट ही ना रहे। मिलते रहते हैं नेक्स्ट डे, फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। सॉल्यूशन पीडीएफ आपको डाल दिया जाता है और जैसे ही ये खत्म होगा इसका हम लोग कुछ टेस्ट भी आप सभी से लेंगे। हमारा टेस्ट ऐप भी आ चुका है जिस पे स्पेशल फ्री में बहुत सारे टेस्ट आप दे सकते हैं और ये आपके कोर्सेज में भी स्पेशल टेस्ट मैं दूंगा। मिलते रहते हैं नेक्स्ट क्लास में। नहीं, बुक का कीमत तीन सौ तिरपन रुपया कैसे है, ऐसा थोड़ी ना है। ये वाला बुक और ये वाला बुक दोनों मिला के कॉम्बो आपको मिल जाएगा। प्लस ये वाला बुक है आपका शायद एक सौ बीस रुपया का है, लेकिन फ्लिपकार्ट पे कुछ चार्ज एक्स्ट्रा, ये यमी कार्ट पे चार्ज एक्स्ट्रा लगेगा, ठीक है। और ये वाला शायद एक सौ पचास रुपया का है, तो आप देख सकते हैं। मिलते हैं। फ्लिपकार्ट अमेजन पे नहीं मिलेगा, उस पर अभी नहीं है, वो बाद में आएगा जब ज़्यादा मात्रा में रहेगा तो। अभी ज़्यादा मात्रा में बुक है नहीं, तो यमी कार्ट वाला ले गया है और कुछ बच्चे यहीं से ऑफलाइन लेके जा रहे हैं, तो सेकेंड स्लॉट आएगा तो अभी समय है। तो यमी कार्ट भी सर्च करिए ना, जैसे फ्लिपकार्ट पे आप ऑर्डर करते हैं उससे कम आपको डिलीवरी चार्ज आएगा और उससे जल्दी पहुंच जाएगा। यमी कार्ट पे आप करके देखिए, डाउनलोड थोड़ी नहीं करना है। क्रोम पर क्रोम पे लिखिए यमी कार्ट, जैसे अमेजन लिखते हैं बस यमी कार्ट लिखिए, वहाँ पे जाइए, ऑनलाइन करिए। कैसे ऑनलाइन आप मंगा सकते हैं वो भी क्लियर मैंने किया है। मिलते रहते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। Best of luck, God bless you.